हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो आज के इस वीडियो में देखने वाले कक्षा दसवीं का इतिहास का chapter 2, जिसका नाम क्या है, समाजवाद, साम्यवाद और रूस की क्रांति का हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो बहुत ही अच्छे से देखेंगे, ठीक है। तो वीडियो पे क्लिक ही कर दिए तो वीडियो में बने रहिएगा। अब इसको क्या कीजिएगा, कॉपी में नोट करना है, तो वीडियो को रोक रोक के कॉपी में नोट करते जाइएगा, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन देखिए कि समाजवादी दर्शन क्या है। तो इसका उत्तर हो जाएगा कि समाजवाद उत्पन्न में मुख्यतः निजी स्वामित्व की जगह सामूहिक स्वामित्व या धन के समान वितरण पर जोर देता है। समाजवादी शोषण उन्मुक्त समाज की स्थापना चाहते हैं चाहते हैं कि समाजवादी व्यवस्था एक ऐसी अर्थव्यवस्था है जिसके अंतर्गत उत्पादन के सभी साधनों, कारखानों तथा विपणन में सरकार का एकाधिकार हो। ऐसी व्यवस्था में उत्पादन निजी लाभ के लिए न होकर सारे समाज के लिए होता है, ठीक है। ये होता है समाजवादी दर्शन। इसमें क्या होता है कि निजी यानी कि खुद के लिए लाभ के लिए नहीं होता है, ये पूरे समाज में होता है, उसके लाभ के लिए होता है, ठीक है। पूरे समाज का लाभ होता है इससे। अब दूसरा देखिए क्वेश्चन क्या है कि रॉबर्ट ओवन का संक्षिप्त परिचय थे। रॉबर्ट ओवन क्या, कौन थे, कहाँ के थे, ये सभी। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, इंग्लैंड में समाजवाद का प्रवर्तक रॉबर्ट ओवेन को माना जाता है। इंग्लैंड में औद्योगिकी क्रांति के परिणाम स्वरूप श्रमिकों के शोषण को रोकने हेतु ओवेन ने एक आदर्श समाज की स्थापना का प्रयास किया। उसके स्कॉटलैंड को न्यू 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 लुनार्क नामक स्थान पर एक आदर्श कारखाना और मजदूरों के आवास की व्यवस्था की, ठीक है। ये आप लोग लिख लीजिएगा इसको, ठीक है। पढ़ेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम हो जाएगा, इसमें उतना समझने वाली होता है बात नहीं। जब चैप्टर पढ़ाया जाता है तब समझने वाली बात होता है। यहाँ पे आप लोग को क्वेश्चन का आंसर से मतलब है, तो आप आंसर लिखिए। और हाँ, सभी सब्जेक्ट का ऐसा नहीं होता है। जैसे साइंस में जो तीन चैप्टर, जो तीन सब्जेक्ट है, हो गया फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ये तीनों को पूरा अच्छे से डिटेल में समझाया जाता है। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए कि कार्ल मार्क्स के विषय में आप क्या जानते थे, कार्ल मार्क्स कौन थे, क्या थे, ये सभी देखते हैं। इसका उत्तर देखिए हो जाएगा, समाजवादी विचारधारा को आगे बढ़ाने में कार्ल मार्क्स की महत्वपूर्ण भूमिका है। मार्क्स का जन्म जर्मनी के राइन प्रांत के टियर नगर में एक यहूदी परिवार में हुआ था। मार्क्स पर रूसो, मॉन्टेस्क्यू एवं हेगेल के विचारधारा का गहर गहरा प्रभाव पड़ा था, ठीक ना। तो ये आप लोग लिख लीजिएगा इसको, ठीक है। चलिए चौ-, चौथा का उत्तर देखिए, उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी की क्रांति के समय रूस में किस राजवंश का शासन था, इस शासन का स्वरूप क्या था, तो किस शासन का, किस वंश का शासन था, तो रोमानोव वंश का शासन था। इसको आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक ना, इसको आप लोग लिख लीजिएगा। इसका उत्तर देखिए सब हम आपको दिखा दे रहे हैं। पांचवा क्या क्या है, पांचवा का देखिए है क्वेश्चन कि निहिलिस्ट से आप क्या समझते हैं, रूस पर इसका क्या प्रभाव पड़ा, तो इसका देखिए उत्तर देखिए ये है, आप इसको लिख लीजिएगा, ठीक है। ज़्यादा बड़ा बड़ा उत्तर नहीं है, अगर आप लोग पढ़े होंगे, आप लोग जो टीचर होंगे कोचिंग जहाँ पढ़ते होंगे देखते होंगे कि इससे भी बड़ा बड़ा लिखाते होंगे, लेकिन यहाँ पे देखिए सटीक उत्तर एकदम आपको मिलेगा यहाँ पे। छठा नंबर क्वेश्चन क्या, बौद्धिक जागरण ने रूसी क्रांति को किस प्रकार प्रभावित किया, तो ये देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, आप यहाँ से इसको लिख लीजिएगा, ठीक है।
सातवां नंबर देखिए क्वेश्चन है कि मोन्शेविकों और बोल्शेविकों के विषय में आप क्या जानते हैं? तो ये देखिए इसका उत्तर यहाँ पे मिल जाएगा आपको। देखिए ये आप लिख लीजिएगा दोनों के बारे में, ठीक है। अब आठवां नंबर क्वेश्चन देखिए क्या है कि सोवियत संघ में प्रतिक्रांति क्यों हुई, बोल्शेविक सरकार ने इसका सामना कैसे किया? तो इसका देखिए उत्तर हो जाएगा यहाँ पे देखिए कि बोल्शेविक क्रांति की नीतियों से वैसे लोग व्यग्र हो गए जिनकी संपत्ति और अधिकारों को नई सरकार ने छीन लिया था। अतः सामंत, पादरी, पूंजीपति, नौकरशाह सरकार के विरोधी बन गए, ठीक है। वे सरकार का तख्ता पलटने का प्रयास कर रहे थे। तो सरकार का क्या हुआ कि उसको हटाने के प्रयास में लगे हुए थे। उन्हें विदेशी सहायता भी प्राप्त थी। लेनिन ने प्रतिक्रांतियों को कठोरतापूर्वक दमन करने का निश्चय किया। इसके लिए चेका नामक विशेष पुलिस दस्ता का गठन किया, ठीक है। ये इसका उत्तर हो जाएगा। अब चलते हैं अगला नंबर क्वेश्चन, नौवां नंबर क्वेश्चन है कि कम्युनिस्ट कॉमिंटर्न की स्थापना क्यों की गई, इसका क्या महत्व था? तो इसका उत्तर देखिए हो जाएगा मार्क्सवाद का प्रचार करने एवं विश्व के सभी मजदूरों को संगठित करने का उद्देश्य से विभिन्न देशों के साम्यवादी दलों के प्रतिनिधि मास्को में एकत्रित हुए। ये इसको आप लिख लीजिएगा, ठीक ना। यहाँ तक ये इसका उत्तर हो जाएगा नौवां का, ठीक ना। यहाँ तक आप लोग लिख लीजिएगा इसको। चलिए अब दसवां नंबर क्वेश्चन देखते हैं। दसवां नंबर क्वेश्चन थोड़ा देखने से पहले अगर आप चैनल पे आप अगर नए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। दसवां नंबर क्वेश्चन है कि नई आर्थिक नीति यानी कि एनईपी पर एक टिप्पणी लिखे थे। नई आर्थिक नीति क्या थी? लेनिन ने उन्नीस सौ इक्कीस में एक नई आर्थिक नीति लागू की। इसके अनुसार सीमित रूप से किसानों और पूंजीपतियों को व्यक्तिगत संपत्ति रखने की अनुमति दी गई। यह नीति कारगर हुई, खेती की पैदावार बढ़ी तथा उद्योग धंधों में भी उत्पादन बढ़ा, ठीक है। ये था इसका उत्तर। देखिए इसका दो गो कारण दो गो बता दिए कि टिप्पणी लिखना था तो दो और इसका बता दिए कि क्या फ़ायदा हुआ क्या नुकसान हुआ था। देखिए पहला हो गया किसानों से अनाज की जबरन उगाई बंद कर दी गई, फ़ायदा ये हुआ अनाज के बदले उन्हें निश्चित कर देने का को कहा गया। ये सभी क्या हुआ था, फ़ायदा हुआ था जब एनईपी लागू किया गया था, ठीक ना। तो ये था दसवां का उत्तर, आप यहाँ से लिख लीजिएगा इसको पूरा। तो अभी तक अगर चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो जब भी डालें तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे और आप उसका लाभ उठा सके, ठीक है। तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और किस विषय पर आपको क्वेश्चन आंसर चाहिए ये कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, और कमेंट में जय हिंद ज़रूर लिखिएगा।